khabar सबसे पहले कानपुर से है, जहां पर विदेश भागने की फिराक में आतंकी jalis ansari. तो विदेश भागने की फिराक में आतंकी jalis ansari का फरार साथी कयूम, एस टी एफ और ए टी एस को इसके इनपुट मिले हैं, जहां पर लखनऊ, दिल्ली समेत कई एयरपोर्ट्स पर हाई अलर्ट किया गया है। तो नेपाल की सीमा पर भी पैनी नजर रखी जा रही है। तो बड़ी khabar बता दें, कानपुर से विदेश भागने की फिराक में आतंकी jalis ansari का फरार साथी कयूम है और उसी को पकड़ने के लिए लगातार पुलिस जो है वो अलर्ट पर है, जहां इसके तहत एस टी एफ और ए टी एस को जो इनपुट्स मिले हैं उसमें कहा जा रहा है कि नेपाल भागने की फिराक में है और इसी को दे, देखते हुए फिलहाल बॉर्डर्स पर जो तैनाती है उसको और ज्यादा अलर्ट कर दिया गया है। वहीं लखनऊ, दिल्ली समेत कई एयरपोर्ट पर भी अलर्ट किया गया है। तो नेपाल में भागने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उससे पहले पकड़ने की कोशिश। और इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए नीरज अवस्थी हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। नीरज, किस तरह के इनपुट्स यहाँ पर एस टी एफ और ए टी एस को मिले हैं और क्या बताया जा रहा है कि अभी कयूम कहाँ हो सकता है और कोशिश यहाँ पर कहाँ हो रही है भागने की?
देखिए, अभी जो कयूम के पहले जानकारी थी, वो जो इनपुट मिले थे एस टी एफ को, ए टी एस को, वो मिले थे कि कानपुर में ही है, वो डॉक्टर बम के संपर्क में था। तो उसको लेकर चूंकि डॉक्टर बम की गिरफ्तारी के बाद उनका नंबरों को सर्विलांस पे लगा दिया गया है, उनकी सी डी आर जांच की गई तो उसमें तीन नंबर संदिग्ध मिले। जांच हो रही, जो लगातार वो नंबर है वो बंद जा रहा है, जिसको लेके एस टी एफ जो है जांच कर रही है। वो जो तीन नंबर है वो बंद जा रहे हैं, तो ऐसा कयास है कि उसमें एक नंबर कयूम का भी है।
जी
कयूम की जानकारी पहले मिल रही थी कानपुर में, लेकिन अब ऐसी जानकारी मिल रही है एस टी एफ को कि वो विदेश भागने की फिराक में। इसके चलते लखनऊ, दिल्ली समेत नेपाल सीमा पर भी सक्रियता बढ़ाई गई और लखनऊ और दिल्ली के एयरपोर्ट पर भी सक्रियता बढ़ा दी गई है।
हम्म
हालांकि अभी ये स्पष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता कहाँ है, लेकिन जो इनपुट मिल पा रहा है उसके हिसाब से कानपुर से वो निकलकर विदेश भागने की फिराक में है।
जी हम्म
फिलहाल जो ए टी एस और एस टी एफ की टीमें हैं लगातार उसकी गिरफ्तारी के लिए लगी हुई।
बिल्कुल। नीरज नीरज कितना जरूरी यहाँ पर कयूम को पकड़ा जाना और कौन सी अहम जानकारी यहाँ पर हाथ लग सकती है? नीरज, आवाज मिल पा रही है आपको?
जी,
कितना जरूरी पकड़ा जाना है कयूम का?
बहुत ही जरूरी है कयूम का पकड़ा जाना, क्योंकि ऐसी जानकारी मिल रही कि डॉक्टर बम के साथ ये लोग मिलकर एक प्लानिंग बना रहे थे जिसके तहत कश्मीर में कुछ बड़ा करने की फिराक में थे ये लोग।
हम्म हम्म
तो ऐसे इनपुट्स मिल रहे हैं, तो इसलिए बहुत ही जरूरी है कि कयूम का को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए।
चलिए, धन्यवाद आपका नीरज हमारे साथ जुड़ने के लिए।